दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है study tutorial. तो गाइस कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ गाइस आप सब बहुत बढ़िया होंगे। डियर CTET 2020 के लिए सीडीपी का 15 अंक का क्वेश्चन पेपर, हिंदी का 15 अंक का क्वेश्चन पेपर और पर्यावरण का 15 अंक का क्वेश्चन पेपर है ये। तो इस मॉक टेस्ट में मैं आपको 45 अंक का full length full length test paper कराने वाला हूँ, जो आपको काफ़ी हेल्प करने वाला है आपकी एग्जाम में। तो पूरा वीडियो एंड तक देखना। चैनल पर नए हो, पहली बार वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लेना ताकि आप आगे आने वाली कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना कर पाओ। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी के। और डियर मैं आपको बता दूं कि मैं आपको हर वीडियो के शुरू होने से पहले क्वेश्चन ऑफ द डे पूछता हूं, है ना। आज का भी क्वेश्चन ऑफ द डे आपको बताना है, उसका आंसर बताना है। सबसे शुरू में ही मैं पूछ लेता हूँ, तो आपको आंसर कैसे करके बताना है मैं आपको एक बार बता दूं। आपको लिखना है क्वेश्चन ऑफ द डे, आपका नाम और क्वेश्चन का आंसर क्या है ये लिखना है। और अगर आपका कमेंट सही होगा, आपका आंसर सही होगा तो आपके कमेंट को मैं लाइक कर दूंगा, ठीक है। तो आप समझ जाओगे कि आपने आंसर सही दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। तो डियर आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, देखिए क्वेश्चन ऑफ द डे को ध्यान से देखिए, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, अपना नाम भी बताना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, ठीक है। नाम के साथ आप इसका आंसर देना और जिसका भी आंसर सही रहेगा मैं उसका कमेंट को लाइक कर दूंगा। देखो क्वेश्चन ऑफ द डे क्या पूछ रहा है, छात्रों को छात्रों को सीखने की दिशा में आंतरिक रूप से प्रेरित करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए परीक्षा ले, मूर्त पुरस्कार प्रदान करें, व्यक्तिगत लक्ष्यों को निर्धारित करने के लिए उनका सहयोग और प्रोत्साहन करें, इनमें से कोई नहीं। तो ये क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। जितने भी मेरे स्टूडेंट देख रहे हैं आप सभी लोग कमेंट जरूर कीजिएगा और अपना नाम के साथ अपना कमेंट कीजिएगा और आंसर बताइएगा, ठीक है। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी करिएगा। चलिए तो यही है आपका क्वेश्चन ऑफ द डे। अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पर आ चुका है पहला क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हम बाल विकास के क्वेश्चन से देखेंगे, ठीक है। तो देखो अभिप्रेरणा के सिद्धांत के अनुसार एक शिक्षक के द्वारा सीखने को सर्वाधिक संवर्धित कर सकता है विद्यार्थियों से वास्तविक अपेक्षाएं रखने अपेक्षाएं रखने से, अपेक्षाओं का एक रूप स्तर रखने से, विद्यार्थियों से किसी प्रकार की अपेक्षाएं ना रखने से, विद्यार्थियों से उच्च बहुत उच्च अपेक्षाएं रखने से। तो अभिप्रेरणा के सिद्धांतों के अनुसार एक शिक्षक के द्वारा सीखने को संवर्धित कर सकता है। कैसे कर सकता है? विद्यार्थियों से वास्तविक अपेक्षाएं रखने से। तो फर्स्ट का ए आंसर करेक्ट आएगा। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, विकास शुरू होता है उत्तर बाल्य अवस्था में, प्रसव पूर्व अवस्था से, शैशवा अवस्था से, पूर्व बाल्य अवस्था से। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा विकास शुरू होता है प्रसव पूर्व अवस्था से। बी आंसर आपका करेक्ट आ जाएगा। अगर आपने बी दिया है तो आपने बिल्कुल सही आंसर दिया है। चलिए अब देखते हैं थर्ड क्वेश्चन, बहुविध बुद्धि सिद्धांत के अनुसार सभी प्रकार के पशुओं, खनिजों और पेड़ पौधों को पहचानने और वर्गीकृत करने की योग्यता कहलाती है।
फिर से दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, ध्यान देना। बहुविध बहुविध बुद्धि सिद्धांत के अनुसार सभी प्रकार के पशुओं, खनिजों और पेड़ों, पेड़ पौधों को पहचानने और वर्गीकृत करने की योग्यता कहलाती है। तो ये कहलाती है प्राकृतिक बुद्धि। आपका थर्ड का बी आंसर करेक्ट आएगा। चलिए अब देखते हैं चौथा क्वेश्चन। अधिकांश व्यक्तियों की बुद्धि औसत होती है, बहुत कम लोग प्रतिभा संपन्न होते हैं और बहुत कम व्यक्ति मंद बुद्धि के होते हैं। यह कथन के प्र, इस प्रतिस्थापित सिद्धांत पर आधारित है। तो किस किस यह कथन किस सिद्धांत के प्रतिस्थापित सिद्धांत पर आधारित है? तो बुद्धि और जाति विभिन्नताओं, बुद्धि के वितरण, बुद्धि की वृद्धि, बुद्धि और लैंगिक विभिन्नताओं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बुद्धि के वितरण, बी आंसर करेक्ट आएगा। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच। सहयोगी अधिगम में अधिक उम्र के प्रवीण विद्यार्थी छोटे और कम निपुण विद्यार्थी की मदद करते हैं। इसे, इससे गहन प्रतियोगिता होती है, उच्च नैतिक विकास होता है, समूह में द्वंद्व होता है, उच्च उपलब्धि और आत्मसम्मान विकसित होता है। तो देखो सहयोगी अधिगम में अधिक उम्र के प्रवीण विद्यार्थी छोटी और कम उम्र के निपुण विद्यार्थियों की मदद करते हैं। इससे क्या होता है? उच्च उपलब्धि और आत्मसम्मान विकसित होता है। पाँच का डी आंसर करेक्ट आएगा। छठा क्वेश्चन, जब पूर्व का अधिगम नई स्थितियों के सीखने को बिल्कुल प्रभावित नहीं करता तो यह कहलाता है अधिगम का शून्य स्थानांतरण, अधिगम का निरपेक्ष स्थानांतरण, अधिगम का सकारात्मक स्थानांतरण, अधिगम का नकारात्मक स्थानांतरण। तो यह कहलाता है अधिगम का शून्य स्थानांतरण। देखो जब पूर्व का अधिगम नई स्थितियों के सीखने को बिल्कुल प्र, बिल्कुल प्रभावित नहीं करता, मतलब पूर्व में पूर्व में लिया गया ज्ञान आपको नई चीज़ें सीखने में कोई भी मदद नहीं करता, तो वो कहलाता है अधिगम का शून्य स्थानांतरण। छठे का ए आंसर करेक्ट आएगा। सातवां सातवां क्वेश्चन देखते हैं। देखो सातवां क्वेश्चन, चिंतन अनिवार्य रूप से है एक संज्ञानात्मक प्रति गतिविधि, मनोगतिक प्रक्रिया, मनोवैज्ञानिक परिघटना, भावनात्मक व्यवहार। तो इस क्वेश्चन का आंसर जगह संज्ञानात्मक गतिविधि। चिंतन अनिवार्य रूप से संज्ञानात्मक गतिविधि है, तो सेवन क्वेश्चन का ए आंसर करेक्ट आएगा। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक बाल बाल केंद्रित कक्षा में बच्चे सामान्यतः सीखते हैं व्यक्तिक और सामूहिक दोनों रूप से, मुख्य रूप से शिक्षक से, व्यक्तिक रूप से समूह में। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा व्यक्तिक और सामूहिक रूप से सीखते हैं बाल केंद्रित कक्षा में बच्चे। तो आठवें क्वेश्चन का ए आंसर करेक्ट आएगा। चलिए नौवां क्वेश्चन देखते हैं। पियाजे के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संरचनात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है कहलाती है। संरचनात्मक सॉरी संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है वह अवस्था कौन सी है? तो वह प्रक्रिया कौन सी, माफी चाहूँगा, वह प्रक्रिया कौन सी है? संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है तो वह प्रक्रिया कौन सी कहलाती है? प्रत्यक्षण, समायोजन, समा, समावेशन, स्कीमा। तो इसको बोलते हैं डियर समावेशन। सी आंसर करेक्ट आएगा। चलिए अब देखते हैं next question, question number ten. एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों को सदैव इस रूप में सहायता करती है कि वे एक विषय एक विषय क्षेत्र से प्राप्त ज्ञान को दूसरे विषय क्षेत्र के ज्ञान के साथ जोड़ सके। इससे डैश को बढ़ावा मिलता है, पुनर्बलन को, ज्ञान के साथ संबंध और अंतरण को, व्यक्तिगत विभिन्नताओं को, शिक्षार्थी स्वायत्तता को। तो देखो, एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को सदैव इस रूप में सहायता करती है कि वे एक विषय क्षेत्र से प्राप्त ज्ञान को दूसरे विषय क्षेत्र के ज्ञान के साथ जोड़ सके। इससे डैश को बढ़ावा मिलता है, इससे ज्ञान के सहसंबंध और अंतरण को बढ़ावा मिलता है। दसवें का बी आंसर करेक्ट आएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, सृजनात्मकता मुख्य रूप से संबंधित है मॉडलिंग से, अनुकरण से, अभिसारी चिंतन से, अपसारी या बहुविध चिंतन से। तो मैंने आपको बताया कि सृजनात्मकता सृजनात्मकता या क्रिएटिविटी जो है ना, ये आपके अपसारी चिंतन से संबंधित है। ठीक है, अपसारी चिंतन, अपसारी चिंतन में एक उत्तर के आप तीन से चार उत्तर दे सकते हो, वहां पर चिंतन होता है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेने के लिए कठिन परिश्रम करता है ताकि वह प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्ण हो सके। यह विद्यार्थी डैश रूप से अभिप्रेरित है, अनुभाविक, बाह्य, व्यक्तिक, आंतरिक। तो वो आंतरिक रूप से प्रेरित है, आंतरिक रूप से अभिप्रेरित है। तो यहाँ पर आपका डी आंसर करेक्ट आएगा। ये डी नंबर है, देखो ना, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका डी आंसर। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। व्यवहार का करना, व्यवहार का करना पक्ष डैश में आता है। व्यवहार का जो करना पक्ष है वो किसमें आता है? सीखने के गतिक क्षेत्र, सीखने के मनोवैज्ञानिक क्षेत्र, सीखने के संज्ञानात्मक क्षेत्र, सीखने के भावनात्मक क्षेत्र। तो व्यवहार का जो करना पक्ष है वो आता है सीखने के गतिक क्षेत्र में। तो ए आंसर आपका करेक्ट आएगा। चौदह क्वेश्चन देखेंगे। देखो, विज्ञान एवं कला प्रदर्शनियाँ, संगीत एवं नृत्य प्रस्तुतियाँ तथा विद्यालय पत्रिका निकालना डैश के लिए है। शिक्षार्थियों को सृजनात्मक मार्ग उपलब्ध कराने के लिए, विभिन्न व्यवसायों के लिए विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करने के लिए, विद्यालय का नाम रोशन करने के लिए, अभिभावकों को संतुष्ट करने के लिए। देखो, विज्ञान और कला प्रदर्शनी प्रदर्शनियाँ, संगीत एवं नृत्य प्रस्तुतियाँ तथा विद्यालय पत्रिका निकालना डैश के लिए है। तो शिक्षार्थियों को सृजनात्मक मार्ग उपलब्ध कराने के लिए है। तो चौदह का ए आंसर करेक्ट आएगा। चलिए पंद्रहवा क्वेश्चन देखो। एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों के अनेक तरह की सामूहिक गतिविधियों में व्यस्त रहती है, रखती है, जैसे समूह चर्चा, समूह परियोजना, भूमिका निर्वाह आदि। यह सीखने के किस आयाम को उजागर करता है? सामाजिक गतिविधि के रूप में अधिगम, मनोरंजन द्वारा अधिगम, भाषा निर्देशित अधिगम, प्रतियोगिता आधारित अधिगम। तो ये किस आयाम को उजागर करते हैं? तो ये करते हैं सामाजिक गतिविधि के रूप में अधिगम। फिफ्टीन क्वेश्चन का ए आंसर करेक्ट आएगा। तो डियर, ये थे हमारे सीडीपी के आज के फिफ्टीन क्वेश्चन। अब हम देखेंगे हिंदी के क्वेश्चन। देखो हिंदी के क्वेश्चन देखो ध्यान से। कक्षा आठ में पढ़ने वाली नंदिनी लिखते समय वर्तनी की अशुद्धियाँ करती है। भाषा शिक्षा के रूप में आप क्या आप आप आप, आप अपनी क्या जिम्मेदारी मानते हैं? पहला दिया, नंदिनी को ऐसे अवसर प्रदान करना कि वह स्वयं उनमें सुधार करे, नंदिनी की अशुद्धियाँ को काटकर सही करना और उन्हें बीस बीस बार लिखवाना, नंदिनी को समझाना कि वर्तनी की अशुद्धियाँ करने पर उसके अंक कट जाएंगे, नंदिनी को समझाना कि वर्तनी की शुद्धता ही लेखन का सशक्त पहलू है।
तो आप क्या करोगे? तो देखो मैंने आपको बताया था कि अवसर जो है ना बेस्ट होता है आपका ऑप्शन, है ना। अवसर जहाँ पर भी है, अपॉर्चुनिटी जहाँ पर भी है, वो आपका पॉजिटिव टैग वर्ड है। यहाँ पर देखो नंदिनी को ऐसे अवसर प्रदान करना कि वह स्वयं उनमें सुधार करे, यही आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर मुहावरे लोकोक्तियों के शिक्षण के संबंध में आपके लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। मुहावरे लोकोक्तियों का वाक्यों में प्रयोग करना, अधिक से अधिक मुहावरे लोकोक्तियों के प्रयोग द्वारा भाषा का, भाषा को अलंकारिक बनाना, संदर्भ अनुसार मुहावरे लोकोक्तियों के प्रयोगों को समझाना और उनका प्रयोग करना, और मुहावरे लोकोक्तियों का अर्थ समझाने का प्रयत्न। तो उच्च प्राथमिक स्तर पर मुहावरे लोकोक्तियों के शिक्षण के संबंध में आपके लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? तो क्या है, संदर्भ के अनुसार मुहावरे लोकोक्तियों के प्रयोगों को समझना और उनका प्रयोग करना। ऐसा नहीं कि आप अधिक से अधिक कर रहे हो, अधिक से अधिक करोगे तो वो भद्दा लगेगा, ठीक है, वो अलंकारिक नहीं लगेगा। अगर आप संदर्भ के अनुसार मुहावरे और लोकोकी लोकोक्तियों का प्रयोग करोगे तो वो बेस्ट रहेगा, इसलिए आपका सी आंसर करेक्ट आया है। थर्ड क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न संदर्भ में व्याकरण शिक्षण को पुष्ट करता है? घर घर पुनरुक्त शब्द युग्म है, इसी तरह के दो और शब्द युग्म बताइए। संदर्भ में व्याकरण शिक्षण को कौन सा पुष्ट करता है ये आपको बताना है। कौन सा जो प्रश्न है वो संदर्भ में व्याकरण शिक्षण को पुष्ट कर रहा है, तो यहाँ पर आएगा आपका डी वाला। घर घर आपकी ही चर्चा है, वाक्य में घर शब्द की पुनरावृत्ति से अर्थ पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये संदर्भ में व्याकरण शिक्षण को पुष्ट करता है। तो यहाँ पर आपका डी आंसर करेक्ट आएगा। इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देखो, घर घर आपकी ही चर्चा है, इस वाक्य में घर शब्द की पुनरावृत्ति हुई है। इस पुनरावृत्ति से वाक्य के आशय पर प्रभाव पड़ता है, जिसका बोध हमें व्याकरणिक ज्ञान से अनुभव व्याकरणिक ज्ञान से संभव है। अतः वाक्य का विषय व्याकरण शिक्षण को पुष्ट करता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका थर्ड का डी आंसर करेक्ट आएगा। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, ध्यान देना। बोल रहा है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तक का निर्माण करते हुए आपके लिए सबसे कम महत्वपूर्ण क्या है? कम पूछा जा रहा है। समृद्ध हिंदी साहित्य की छटा का प्रदर्शन, भाषी क्षमताओं को बढ़ावा देने के देने के अभ्यास, समस्त व्याकरणिक बिंदुओं का समावेश, भाषा की विविध छटाओं को समेटने वाले पाठ। तो सबसे कम महत्वपूर्ण क्या है? तो सबसे कम महत्वपूर्ण है समृद्ध हिंदी साहित्य की छटा का प्रदर्शन, ये सबसे कम महत्वपूर्ण है। इसके अलावा भाषाई क्षमताओं को बढ़ावा देने के अभ्यास महत्वपूर्ण है, समस्त व्याकरणिक बिंदुओं का समावेश महत्वपूर्ण है, भाषा की विविध छटाओं को समेटने वाले पाठ बिल्कुल महत्वपूर्ण है, समृद्ध हिंदी साहित्य की छटा का प्रदर्शन ये कम महत्वपूर्ण है। पांचवा क्वेश्चन देखो, किसी रचना के बारे में स्वतंत्र राय बनाने का आत्मविश्वास विकसित करने के लिए आवश्यक है। कवि और कविता बोध, साहित्य बोध और ऐतिहासिक बोध, साहित्य बोध और छंद बोध, भाषा बोध और साहित्य बोध। इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा भाषा बोध और साहित्य बोध, डी आंसर आपका करेक्ट आएगा।
चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, बच्चे के लिए अतिरिक्त पठन सामग्री क्यों विकसित की जाती है? पढ़ने में रुचि जगाने और भाषा ज्ञान में वृद्धि के लिए पहला ऑप्शन है। दूसरा दिया है पढ़ने में रुचि जगाने और सामान्य ज्ञान में वृद्धि के लिए। तीसरा दिया है भाषा ज्ञान बढ़ाने और साहित्यकारों में रुचि जगाने के लिए, भाषा ज्ञान बढ़ाने और सामान्य ज्ञान में रुचि जगाने के लिए। देखो बच्चे के लिए अतिरिक्त पठन सामग्री क्यों विकसित की जाती है? पढ़ने में रुचि जगाने के लिए और भाषा ज्ञान में वृद्धि के लिए। यही आपका आंसर सही आएगा। देखो यहाँ पर भी पढ़ने में रुचि जगाने के लिए था, ये भी सही हो सकता था, परंतु यहाँ पर ये लिखा है कि सामान्य ज्ञान में वृद्धि के लिए, तो सामान्य ज्ञान में वृद्धि के लिए नहीं करते, इसलिए ये गलत हो गया आपका। फिर भाषा ज्ञान बढ़ाने और साहित्यकारों में रुचि जगाने के लिए, तो यहाँ पर साहित्यकारों में रुचि जगाने के लिए नहीं करते, और भाषा ज्ञान में बढ़ाने के लिए, सामान्य ज्ञान में रुचि जगाने के लिए, ये भी गलत हो गया, ये वाला सही आएगा। चलिए सातवां क्वेश्चन देखते हैं। सातवां क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है भाषा की नियमबद्ध नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना, भाषा के अलंकारिक रूप से पहचानना, भाषा के व्याकरण को कंठस्थ करना, साहित्यिक विधाओं विधाओं में रचना करना। तो सातवें क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? भाषा की नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना, जो उसका कैरेक्टर है, है ना, जो कैरेक्टर है भाषा का उसको पहचानना। चलिए आठवां क्वेश्चन देखते हैं। विभिन्न कार्य क्षेत्रों से जुड़ी प्रयुक्तियों से विद्यार्थियों को परिचित कराया जाना चाहिए, यह कथन में प्रयुक्ति से तात्पर्य क्या है? मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ एक कथन, देखो क्या बोल रहा हूँ, विभिन्न कार्य क्षेत्रों से जुड़ी प्रयुक्तियों से विद्यार्थियों को परिचित कराया जाना चाहिए। तो यहाँ पर प्रयुक्ति का मतलब क्या है? तो भाषा, विशिष्ट भाषा प्रयोग, इस प्रयुक्ति का मतलब है विशिष्ट भाषा प्रयोग। तो आठवें का बी आंसर करेक्ट आएगा। चलिए अब देखते हैं नौवां क्वेश्चन। नौवां बोल रहा है, ध्यान देना, भाषा शिक्षण की किस विधि में मातृभाषा को मध्यस्थ नहीं रखा जाता? व्याकरण विधि, सूत्र विधि, अनुवाद विधि, प्रत्यक्ष विधि। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा प्रत्यक्ष विधि में भाषा को मातृभाषा को मध्यस्थ नहीं रखा जाता। तो यहाँ पर आपका डी आंसर करेक्ट आएगा। इसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन। शिक्षण की प्रत्यक्ष विधि में मातृभाषा को मध्यस्थ नहीं रखा जाता, जबकि व्याकरण विधि, सूत्र विधि और अनुवाद विधि को भाषा शिक्षण की विधि से मातृभाषा के मध्यस्थ रखा जाता है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं दसवां क्वेश्चन। भाषा शिक्षण के संदर्भ में किस किसी शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? क्या महत्वपूर्ण है? पाठ्यचर्या, सहगामी क्रियाओं का आयोजन, भाषा प्रयोग के अधिक अवसर प्रदान करना, निर्धारित पाठ्यक्रम को पूरा करना, परीक्षा का आयोजन करना। इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा भाषा प्रयोग के अधिक अवसर प्रदान करना। देखो अवसर जहां पर भी आ गया, मैंने बताया था बेस्ट ऑप्शन होता है। यहाँ पर आप दसवें क्वेश्चन में देखोगे कि बी आंसर आपका करेक्ट आएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन देखो ध्यान से। सतत आकलन का उद्देश्य यह जानना है कि बच्चे कैसे सीखते हैं, बच्चे क्यों नहीं सीखते, बच्चे ने कितना सीखा है, बच्चे ने क्या सीखा है। तो सतत आकलन का जो उद्देश्य होता है वो ये जानना रहता है, उसका उद्देश्य कि बच्चे ने कितना सीखा है। सी आंसर आपका करेक्ट आएगा। चलिए बारहवां क्वेश्चन देखते हैं। बारहवां क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। जब शिक्षिका पूछती कि हम भी सफल होंगे, इस वाक्य में भी लगने से अर्थ में क्या अंतर आता है? तो इस आशय, इसका आशय है कि शिक्षिका बच्चों को अवलोकन क्षमता के अवसर देना चाहती है।
दूसरा दिया है, भाषा की बारीकियों, बारीकियाँ समझाना चाहती है, व्याकरण सिखाना चाहती है और परीक्षा के लिए तैयार करना चाहती है। देखो अब देखो यहाँ पर अवसर दिया तो अवसर मत लगा देना, क्योंकि देखो मैंने आपको बोला था कि अवसर वहाँ पर आएगा आपका जहाँ पर आपका कॉन्सेप्ट भी बन रहा है। देखो अवलोकन क्षमता के अवसर देना चाहती है, अगर भी लगा रही है तो अवलोकन क्षमता का अवसर कैसे दे रही है, नहीं दे रही है, ठीक है, इसलिए गलत होगा। तो अवसर आपका ना नाइन्टी परसेंट चांस में सही होता है, ठीक है, जिसको आप देख के लगा सकते हो। पर अगर आप इन कॉन्सेप्ट की बात करो तो कॉन्सेप्ट के अनुसार ही आपको देखोगे ना तो कई बार ना ये आपका नहीं होता। जैसे यहाँ पर देखो अवसर है, है ना, ये अवसर तो है परंतु ये अवलोकन क्षमता के अवसर देना चाहती है, तो यहाँ पर भी लगाने का उद्देश्य अवलोकन क्षमता के अवसर नहीं देना है, ये है भाषा की बारीकियाँ समझाना चाहती है। अगर भी लगा रही है और भी नहीं लगा रही है तो इससे ये बता रही है कि भाषा की बारीकियाँ समझा रही है, ठीक है, तो यहाँ पर आपका बी आंसर करेक्ट आएगा। चलिए तेरहवां क्वेश्चन, हिंदी भाषा के शिक्षक के रूप में आपके लिए सबसे कम महत्वपूर्ण है भाषा प्रयोग की क्षमता का विकास, व्याकरणिक नियमों की जानकारी, भाषा कौशलों का ज्ञान, संवैधानिक मूल्यों की जानकारी। देखो सबसे कम महत्वपूर्ण है संवैधानिक मूल्यों की जानकारी। संवैधानिक मूल्य की जानकारी अगर आपके पास नहीं भी है तब भी चलता है, अगर आप एक भाषा शिक्षण हैं। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, साहित्य की किस विधा के शिक्षण में सस्वर पाठन सर्वाधिक अपेक्षित है? आत्मकथा, संस्मरण, एकांकी, जीवनी। तो सस्वर पाठन सर्वाधिक अपेक्षित किस में है? तो यह है एकांकी में, सी आंसर करेक्ट आएगा। चलिए अब देखते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा में अभिव्यक्ति परखने के लिए आप किस प्रश्न को सर्वाधिक महत्वपूर्ण समझते हैं? पहला दिया लोकगीत संस्कृति के परिचायक होते हैं, इस कथन पर अपने विचार व्यक्त कीजिए। आंखों पर पर्दा पड़ना मुहावरे का वाक्य में प्रयोग कीजिए। सेना ने पार्क को क्यों घेर लिया था? चौथा दिया है लेखक ने ऐसा क्यों कहा कि ताज़ा बर्फ धोखा देने, ताज़ा ताज़ा दर्द धोखा देने वाला होता है। तो यहाँ पर देखो दर्द है, ठीक है। अब यहाँ पर जो आंसर आएगा आपका वो आएगा आपका बी आंसर, आंखों पर पर्दा पड़ना मुहावरे का वाक्य में प्रयोग कीजिए। ये जो है उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा में अभिव्यक्ति परखने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आपका बी आंसर करेक्ट आएगा। तो मैंने यहाँ आपको करा दिया बाल विकास के पंद्रह क्वेश्चन और हिंदी के पंद्रह क्वेश्चन, ठीक है। अब, अब मैं आपको कराने वाला हूँ पर्यावरण के तीस को, पंद्रह क्वेश्चन। देखो कौन सी ग्रीन हाउस गैस वातावरण में सबसे अधिक मात्रा में उपस्थित रहती है? तो इसका आंसर आ जाएगा सी ओ टू रहती है, कार्बन डाइऑक्साइड रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा क्रम पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा प्रवाह के संबंध में सही है? उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक, उत्पादक, अपघटक, उपभोक्ता, अपघटक, उप-, उपभोक्ता, उत्पादक, उप, उपभोक्ता, उत्पादक, अपघटक। तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा, हम्म, पहले आएगा आपका उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक, यही आपका सही क्रम आएगा। ए आंसर सेकंड क्वेश्चन का बिल्कुल सही आएगा। थर्ड क्वेश्चन देखो, भारतीय गेंडा कहाँ संरक्षित है? Bandipur national park, Corbett national park, Kaziranga national park, Gir national park. तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा काजीरंगा, काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ना वहाँ पर भारतीय गेंडा संरक्षित है।
चलिए फोर्थ क्वेश्चन, वर्षा जल संग्रहण क्या है? पानी का वितरण, प्रयुक्त जल का संग्रह और भंडारण, और तीसरा दिया वर्षा जल का जमाव और भंडारण, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो वर्षा जल संग्रहण क्या है? तो वर्षा जल का जमाव और भंडारण, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। चार का सी आंसर करेक्ट आएगा। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे को कहा जाता है? शून्यकाल, सार्वजनिक काल, विशेष विशेष अधिकार काल, प्रश्नकाल। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा प्रश्नकाल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोकसभा के चुनाव हेतु अधिसूचना कौन जारी करता है? गृह मंत्रालय, भारत का निर्वाचन आयोग, राष्ट्रपति, लोकसभा सचिवालय। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा भारत का निर्वाचन आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय संविधान में विधि का शासन का विचार कहाँ से लिया गया? तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा ये लिया गया अमेरिका से। कहाँ से लिया गया? अमेरिका से। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, किस गैस के वर्षा के पानी में घुलने से वर्षा का पानी अम्लीय हो जाता है? Carbon dioxide, hydrogen peroxide, nitrogen monoxide, sulphur dioxide. तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड, SO2 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नौवां क्वेश्चन, चौहत्तरवें संविधान संशोधन का संबंध किससे है? राष्ट्रपति की शक्तियों से, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन से, शहरी स्थानीय स्वशासन से, संसद की शक्तियों से। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा चौहत्तरवें संविधान संशोधन का जो संबंध है वो है शहरी स्थानीय स्वशासन से, सी आंसर करेक्ट आएगा। दसवां क्वेश्चन, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए? तीन में, नौ में, छः में और चार में। तो पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान किस भाग में दिए गए? तो इस भाग का नाम है भाग नौ। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? तो ये की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा आहूत की जाती है। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? तो ये की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा आहूत की जाती है। बारहवां क्वेश्चन, इनमें से कौन वर्तमान में महिला आयोग के अध्यक्ष है? मालिनी भट्टाचार्य, गिरिजा व्यास, रेखा शर्मा, यास्मीन अबरार। तो देखो यहाँ पर ना आपका जो आंसर है इन विकल्प में से कोई भी नहीं है। आपको कमेंट करके बताना है कि राष्ट्रीय महिला आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है। ये क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, समझ लीजिए। मैंने आपसे दो क्वेश्चन पूछा है, एक शुरू में पूछा है और ये है आपका सेकंड क्वेश्चन, इसका भी आंसर आपको कमेंट करके बताना है। फटाफट बता दो अपने नाम के साथ कमेंट करके कि इसका आंसर क्या आएगा। तेरहवां क्वेश्चन, रेड डेटा बुक किससे संबंधित है? विलुप्ति के करीब जीव, नदियों में प्रदूषण, घटता भूगर्भ जल स्तर, वायु प्रदूषण। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा ए आंसर, विलुप्ति के करीब जीव। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, इनमें से कौन भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश था? Hiralal Jekania, A M Patanjali Shastri, Meherchand Mahajan, S R Das. तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा हीरालाल जे कानिया भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। फिफ्टीन क्वेश्चन, ओजोन परत का अधिकतम ह्रास निम्न में से किस पर हुआ? भूमध्य रेखा, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा दक्षिणी ध्रुव पर जो है सबसे ज़्यादा ह्रास हुआ था भूमध्य रेखा, ओजोन परत का सबसे ज़्यादा ह्रास जो हुआ था वो हुआ था दक्षिणी ध्रुव पर। तो यहाँ पर आपका सी आंसर करेक्ट आएगा।
तो डियर ये थे हमारे आज के 15 क्वेश्चन, ये थे हमारे आज के 45 क्वेश्चन और मैंने आपको ये काफ़ी स्पीड से कराया है। अगर आपको ये अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करो ताकि आप आगे आने वाली कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना कर पाओ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care guys.